भाई बहनों, आज 1 फेब्रुआरी हो चुका है। हम जानुआरी के बात अब नहीं करते हैं क्योंकि फेब्रुआरी आज से शुरुआत हो चुका है। 1 फेब्रुआरी मतलब यह है कि ये साल के शुरुआत हुआ है और ये महीना सब उड़ करके जाता है। जानुआरी, अब उसके बारे में हम लोग जिक्र करेंगे एक बरस के बाद में। हम लोग आज से बात करेंगे फेब्रुआरी के बारे में। हाँ, भैया जी, कल एक खास करके ब्राजील, गयाना और Suriname, निकेरी जबरदस्त जबरदस्त aardbeving आया है। पारामारिबो के जनता निकेरी में जो है और बहुत जगह पर लोग को ये धक्का महसूस हुआ है। ये aardbeving हुआ है grens van buurland Guyana, Brazil. जैसे आप जानते हैं, Europees Seismologisch Centrum, ये हम लोग को बताया कि कितनी ताकत से ये aardbeving आया है। 6.0 op de schaal van Richter en deed zich iets na 3 uur. ये शाम को 3 बजे यानी ये झटका आया है। बोआ फेस्ता, रोराइमा, वहां पर ये शुरू करिस हिले के। तो देखिए, गयाना के बाद दूसरा, ब्राजील के बाद दूसरा, लेकिन जब निकेरी में, उधर से आइयो तो निकेरी पहले शुरू होता है ना, तो निकेरी में एक भाई ने कहा कि फुटबॉल देख रहा था, अचानक घर हिलने लगा, खर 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 खर, बस हम चौंक गए। जो कुर्सी पर बैठा रहा, कुर्सी अपने आप चलने लगा, हिलने लगा। बस उन्हें पता चला कि ना, ये aardbeving है। ऐसे कितने बोले कुकुर, यहाँ पर keuken है, रसोई घर, वहां पर टिंग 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 टिंग, भैया हरिया बर्तन अपने में धक्का लगावत है और बाप ऐसा ऐसा तमाशा निकेरी में और अनेक अनेक प्रकार की चीज हुआ है भाई जी। मतलब ये है कि aardbeving एक तो कोविड-19 इतनी तंग किया है दुनिया में, दुनिया भर के हिला डारिस भैया, और जो कुछ बचल उचल रहा तो ये aardbeving ब्राजील से शुरुआत हुआ है। अभी हम लोग को बाद में शायद पता चलेगा कि कितना नुकसानी और हुआ है गयाना में ना।
कल मैंने कहा था कि एक बोट्समान को एक दूसरा बोट्समान झगड़ा करते हुए उन्हें ठेव दिया, वो रीवा में गिर पड़ा मरवेनरी फ़ील्ड में और उनका मौत हो गया है। बोट्समान सफेरो बेंडिसोन, ये 22 साल के उम्र, कल इनका लाश मिला है मरवेनरी फ़ील्ड में। एक दूसरा बोट्समान जिसका नाम आकेंसी, 24 jaar, इन दोनों में कुछ झगड़ा हुआ है और इसी झगड़ा के कारण से सफेरो को ठेव दिया, वो रीवा में गिरा और फिर ऊपर आया नहीं, इनका मौत हो गया। कैंसी आप इसे इनकार कर रहा है कि ये मौत से कोई लेना देना इन्हें नहीं है, लेकिन इन्हें सिपाही गिरफ्तार कर लिया है। जब देखो भैया जी, तो हमारे देश में हम लोग बात कर रहे हैं कोरोना वायरस के बारे में, हम लोग बात करते हैं लॉकडाउन के बारे में, हम लोग बात करते हैं टोटल लॉकडाउन के बारे में। Suriname के जनता सोचे कि अभी तक Suriname के सरकार खिलवाड़ कर रहा है। ये लॉकडाउन, टोटल लॉकडाउन के समय in de nacht van zaterdag en zondag, vrijdag en zaterdag, 57 overtreders. 57 lockdown overtreders. और फिर शनिचर इतवार 51 लॉकडाउन overtreders. दो militair उसमें था, 12 औरतें भी थी, 96 mannen, क्योंकि मिला करके सब होता है 108 overtreders, 12 vrouwen, 96 mannen। और बात हम लोग को बताते हैं commissaris van politie Stanley Changur, बोले सब लोग को ले गया है वहां terrein पर, politie terrein पर, और सब लोग को एक proces-verbaal बना और सब लोग को 350, 350 यानी लोग डांट बूट लगा है। तभी तक जनता न सुधरेगा भाई जी। जनता पैसा भरने के तैयार है, लेकिन सुधरने के तैयार नहीं है। जैसे Nederland में भी avondklok होते हुए लोग ने सुपरमार्केट को लूटने लगा, तोड़ फाड़ करने लगा। ऐसे हमारा देश, दुनिया चल रहा है काका, दुनिया चलता है यही तरीका से। कैसे चलाइयो? हाँ, ये तो चलता ही रहेगा इसे।
सवाल होता है नीदरलैंड के पार्लियामेंट में कि नीदरलैंड को चाहिए Suriname के जो कर्जा होगा नीदरलैंड के regering के पास, तो ये कर्जा आप नीदरलैंड को माफ कर देना चाहिए। मिनिस्टर स्टेफ ब्लॉक Buitenlandse Zaken इस बात से सहमत नहीं है। वो कहता है, Nederland denkt niet aan kwijtschelding, schulden in Suriname. Alleen technische bijstand beschikbaar, कि हम लोग technisch के कुछ मदद देने के तैयार, लेकिन कर्जा माफ हम लोग नहीं करेंगे। लेकिन Suriname सरकार, Suriname के regering नीदरलैंड के regering से कर्जा नहीं लिया है। ऐसे पता है कि वहां पर दो commerciële banken है, maar bij de commerciële banken staat Suriname heeft twee leningen. 40 miljoen Amerika, uh, Amerikaanse dollar. दोनों बैंक में मिला करके 40 मिलियन Amerikaanse dollar Suriname का regering वहां जाकर के कर्जा भी ली है। लेकिन हॉलैंड के मिनिस्टर स्टेफ ब्लॉक बोले कि अगर सरकार के कर्जा होता तो वो माफ करने के तैयार नहीं है। वो सिर्फ technische bijstand, यानी technische bijstand मतलब आदमी पठा करके यहाँ वहाँ बताते और कैसे जाओ, IMF में जाओ तो वहाँ ये करो, तो ये सब चीज बताने के लिए सिर्फ वो आता, लेकिन कर्जा माफ करने के लिए नहीं, ये स्टेफ ब्लॉक ने कहा है। बहुत गंभीर गंभीर समस्या Suriname में हुआ है, क्योंकि brandweer 30 meldingen पाया है शनिचर के, जब बवंडर आया है Suriname में। ये जो ramp कहिए, storm कहिए, Suriname के लिए एक नया चीज ये था। भाई जी, काइसोईस्ट्रात में पेड़ गिर पड़ा, Schimmelpenninckstraat, Jacobstraat के वहां पेड़ गिर पड़ा। NV Energiebedrijf Suriname के ऊपर फाट पड़ा पेड़। आगे चल करके एक मकान जो क्वार्टरवेग और करमतालीस्ट्रात, वहां मकान पर गिरा। Verlaine Hogestraat, Esingastraat, Susanastraat, Hoekbalaan, Axwijkstraat, Frederik Derbystraat, Granietstraat, Leiding 18, Landsbergstraat, Leiding 7B, Palmolie, Sohavenweg, Lisse, Johan Adolf Pengel, Waldijkstraat, Keizerstraat, dak कितने के उड़ गया। Sidorejoweg, पेड़ गिरा भड़ाम से elektrisch bedraad पर, ट्राफो फाट पड़ा। Henck Arronstraat, Pand nummer 129, 137, कितने घर छानी का टीन सब उड़ उड़ के चला गया। Soekiemweg, Zijstraat, Leidingsterrecht 11, Wolfstraat, एक पेड़ गिरा एक मकान पर, Verlande Braamshoekweg पर, एक dak पर, चार मकान के सब dak उड़ गया। और brandweer पहुंचते पहुंचते भाई एक पेड़ को काट करके हटाया जो इलेक्ट्रिसिटी मास्ट पर था। और ऐसे करके भाई जी Frederikastraat और Madame Jesstraat, वहां पर पेड़ फाट पड़ा। और पंडित प्रभुचरण तिवारी weg, elektriciteitsmasten op de weg गिरा पड़ा है। Eriklaan, met een boom gevallen, ऐसे ऐसे करके भाई देखिए, बहुत से तूफान था। एक Bangbangweg में वहां एक पेड़ गिर पड़ा डाम पर, Letitia Vriesdelaan, वहां एक मकान, ministerie Landbouw, Veeteelt, Visserij, zinkplaten उड़ उड़ गया। Ter hoogte van, ja, het psychiatrische centrum Suriname, वहां पर एक पेड़ इलेक्ट्रिसिटी के mast उखड़ गया। और ऐसे करके stadion के dak भी, hoofdtribune weggewaaid, hoofdtribune weggewaaid. और zinkplaten van gebouw, Bureau voor Openbare Gezondheidszorg, Rode, वो सब उड़ उड़ गया बाप। Kolonistenweg, boom gevallen और एक बड़का यानी कि बिलबोर्ड भजा पर लिखा रहा, "We can do the job", Bouterse, फाट पड़ा नीचे जमीन पर एकदम से। अनेक अनेक प्रकार के चीज भैया, कितनी टेंटी वगैरह उड़ उड़ गया और कितनी जो और हुआ है, शायद हम बोलत बोलत अभी संझा से सबेर लग जाएगा, क्योंकि ये बवंडर जो आया है, स्टॉर्म जो आया है, तो ये तूरत, फारत, चीरत, चारत, उखारत, पटकत, उटकत, अब जाते हाहाकार करके। मैंने खुद देखा कैसे लंबा लंबा पेड़ पुनः ऐसे जमीन धरती पर धर लिया बप्पा, फिर सीधा हो गया। ऐसा तमाशा था काकी। आज हमें बड़ा खुशी लगा है कि कोई zwak zwak जनता डाम पर नहीं था, वरना सुनते कि उनकी हवा उड़ा ले गया है, जैसे खिसकिल्ली को ले जाता है, ऐसे इनको शायद ले गया होगा, लेकिन ऐसे नहीं हुआ। भाई जी, बड़ी दुख की ये बात है, ये स्टॉर्म आया है, हम लोग को चेतावनी दे दिया है, चेतावनी दे दिया है कि आप लोग जो देश में मनमानी करते हैं, दुनिया में मनमानी करते हैं, प्रभु के कानून ठुकराया है, आज हम लोग को उन पर माफी मांगना पड़ेगा भाई जी, वरना दुनिया अब हम लोग से अलविदा लेने जा रहा है। तो तूने इधर क्यों हुई है, न उधर क्यों हुई है भाई जी। अब हम आगे बढ़ेंगे, हम आगे बढ़ेंगे। ये तो मामला आप सुन चुके लो है न, कि कितना स्टॉर्म के कारण से कितना कितना चीज टूट टाट जाते हैं। अब देखो के उसको बनाते हैं, के रिपरासी करता है और के खर्चा अदा करता है।
Hangjongeren weekend में जब लॉकडाउन भई था, टोटल लॉकडाउन ना, तो वानिका में ये लोग रास्ता को barricadeer किए थे। ये commissaris van politie Ulrich Chelipsi ये बात हम लोग को बताया है। Nieuwe Gevondenweg और Bijgelijkweg, जहां दो मर्तबा जाना पड़ा सिपाही को। तीसरा मर्तबा गया तो वहां बीर के बोतल दाम पर फोड़ फोड़ करके फेंकने लगा और पलंगा वगैरह उखाड़ने लगा। और जब सिपाही पहुंचा तो ये लोग वहां से भगा है। और Nieuwe Gevondenweg, Baroniweg, Hardwar Singh और Santo Polderweg, Hangjongeren, एक सुपरमार्केट जो सांतो पोल्डरवेग में है, वहां पर hangjongeren भी वहां बैठा था, दारू पिए था और हल्ला दंगा मचाते थे। जब सिपाही पहुंचा तो ये लोग वहां से भगा है। तो देखिए, ये नहीं मानेंगे भाई, क्योंकि सिपाही हमारे देश में, अब सिपाही के चाहिए एक काम करने के लिए, मतलब ये है कि जब सरकार 1000, 2000 या 3000 और लोगों को dienst में लिया, तो सिपाही को सबके बुला करके इनको politie का ट्रेनिंग देना चाहिए। सिपाही का दर्जा दो और ये लोग को देश भर में फैला दो ऐसे काम करने के लिए ना। लेकिन ambtenaar, ambtenaar सिर्फ kantoor में बैठ करके पढ़ाई लिखाई करे या न करे, पैसा कमाएगा। बेहतर कि ये लोग को सब के लिए जा करके और politie का ट्रेनिंग दिया जाए और politie training देने के बाद इन लोगों को भर्ती किया जाए politie में, ताकि ये लोग देश के भलाई के लिए, beveiliging के लिए ये लोग ने काम करे ना। वरना भाई जी, न इधर के हुई हो आप लोग और न उधर के हुई हो, समझे ना। अब लॉकडाउन के समय एक aanrijding हुआ, एक पिकअप, एक personenauto, kruising van Indira Gandhiweg en Vierkinderenweg. ये लॉकडाउन के समय पर ये aanrijding हुआ है। अब आप खुद बताएंगे कि ये सब चीज सरकार के मिनाही करते हुए ये लोग दाम पर आ जाते हैं। Rechter Maurice Dayala court में tegen Wensley M, जिन पर इल्जाम है oplichting en verduistering. Maureen दयाला और कुछ जानना चाहती है कि ये कैसे बेईमानी की है, कहाँ बेईमानी की है। Officier van Justitie Mirella van Dijk न, ये भी बात सामने लाई है। और ये दो आदमी के बेईमानी की है। Hij weet dat de wagens van twee benadeelden intussen in orde zijn gemaakt. ये monteur के काम करता था और कितने लोग के onderdeel न मिलने के वजह से नहीं न बना पाया है। और आ, इसी कारण से कितना गाड़ी बनाई से कितना ना बनाई, कितना पैसा ली, ये सब मौरीन दयाला भी जानना चाहती है। 10 फरवरी को ये मुकदमा उनके सामने फिर से पेश होने जा रहा है। एक politieman भाई जी, एक politieman Houttuin में positief getest। कोविड 19 के बात हम करते हैं। Een politieman van het bureau Houttuin is positief getest op COVID-19. इसी कारण से नौ collega, नौ सिपाही को thuis quarantaine में कर दिया गया है, है समझे ना भाई जी, हम बात कर रहे हैं politie bureau Houttuin के बारे में। एक जगह विवाह संस्कार था, हम बात करने जा रहा हूं Vredenburg Siriaat के बाद। वहां पर ब्याह हो रहा था, ब्याह शादी, वहां पर गोली चला। तो गोली चला भाई, तो हो सकता है कि गोली चलाने के बाद ये शनिचर के huwelijk रहा bij een vrouw, और जब वहां गोली चला है तो मुमकिन है कि कोई गोली वो दुल्हा के माँ के गाड़ी में बंदूक फेंक दिया है। Wagen van de vrouw hebben gestopt. तो इसी कारण से औरतिया को सिपाही गिरफ्तार भी की है। वहां पिस्तौल उनके गाड़ी मिला है। Zij werd overgebracht naar het politiebureau. Het uh, wapen is in beslag genomen. समझे, उनकी गाड़ी में मिला पिस्तौल। बोले हम न चलाई शायद कोई गाड़ी खुलल रहा, कोई पिस्तौल चलाने के बाद पिस्तौल हमारे गाड़ी में फेंक दिया है। बस ये औरत को गिरफ्तार कर लिया गया और पिस्तौल beslag में ली दी गई है। मैं देख रहा हूं कि एक goudmijn में आ, लोग मनमानी Roosevelt Gold Mines वहां पर घुस करके ये लोग ने सोना खोजने के लिए गया, लेकिन एक बुड़ जाने से स्मिथ इनका मौत हो गया है। Illegale goudzoeker verdronken in goudmijn. अब हम आगे चल करके और कुछ आपको बताएंगे भाई जी। एक शेल शॉप में डाका लोग डाल रहे हैं। Een medewerker van een shell shop aan de Nieuwe Zorgweg. बुधवार को वहां पर डाकुओं ने, rovers JN 28 Beroof किया है शेल शॉप में घुस करके। और आ, ये पहले पहले गया देखने के लिए ग्राहक के रूप में कि हम ग्राहक हमारे लिए कुछ कीने। अचानक hij rukte plotseling haar halsketting weg. औरतिया के गटैया केतिया खींचे खटाक से और na de uh, daad rende hij weg. ओकरे बाद में भगा भैया, जैसे लोमड़ी, जैसे लोमड़ी भगा। तो आप देख लो, ये चोर लोग जो है ना काका, ये चोर लोग अपना काम वैसा ही जारी किया है। इन, इन लोग से कुछ परवाह है ही नहीं है कि दुनिया में क्या होता है, दुनिया के मजा क्या है, ये सब बात से लोगों को कोई परवाह नहीं है, है? मैं आगे बात onderzoek करने के लिए जा रहा हूं या बोलने के लिए जा रहा हूं। राजकुमार एम एन सिरिल हा, ये दोनों rechter Cynthia Valstein Montnor के सामने इन दोनों को सिपाही ने लाया, क्योंकि इन दोनों पर इल्जाम है inbraak, घर में घुस करके डाका डाल रहे हैं। ये सिरिल जो है ये तो ontken कर रहा है, लेकिन officier van justitie चंदीप सिंह ये समस्या को सबूत के साथ पेश किया कि ये दोनों ने यानी डाका डाली से। ये है राजकुमार एम और हा सिरिल सिंथिया मोंटनौर के सामने। ऐसे ऐसे करके भाई हम आपको का बताई। देखो देखो आगे चल करके प्यारे प्यारे जनता, हम देखेला कि यहां जो क्वारासांग के बात है, op de hoek Peer en Zuurzakweg. In het resort Koewarasan was er op de hoek van Peer en Zuurzakweg een verzakking bij de duikers ontstaan. Deze wegverzakking was een heel gevaarlijke situatie voor de weggebruikers. Districtscommissaris Suraksha Hira Singh, उन्हें ये बात, इस ये समस्या, ये सनेसा उन्हें मिला और तुरंत वहां पहुंचा और वहां पर openbaar werk के अलग से ये काम वहां पर हुआ है। Dus in het resort Koewarasan was er op de hoek van Peer en Zuurzakweg een verzakking bij de duikers ontstaan.
हाँ, भाई जी, <laughs> अब हम का बताएं आपको, ये हुआ है। रुख व्यंजन के बारे में तो आप जानते हैं, वो भी वानिका में रुख व्यंजन इतना कि सब भैया डम्पर इधर से उधर पेड़ गिरा, इधर से उधर पेड़, एकदम से जैसे पेड़, जैसे बीच रास्ता पर जंगल लगा, सब गाड़ी को रुकना पड़ा है। ए भाई जी, Suriname का minister van LVV एक नया stichting bestuur कायम किया है, Stichting Machinale Landbouw Suriname, SML। इस नया bestuur में पुराना minister meester Geeta Gangaram Pandey, उन्हें voorzitter, भैया मंगली, भैया रशीद दुखी और ऐसे करके भैया कल्लू, भैया रामाधीन, इन लोगों को bestuur में बैठाया गया है। इस कारण से कि ये लोग को चाहिए कि जो regering Bouterse SML को कुछ साल पहले वेस्टसामा ग्रुप श्री महेश पाल सिंह के हवाले कर दिया। शायद उन दिनों में आप जानते थे, अखबार ने जिक्र किया था कि महेश पाल सिंह तुरंत SML पर कर्जा निकाल लिया था, hypotheek लिया था, 21 या 22 miljoen Amerikaanse dollar. ये जो नया stichting minister ने खड़ा किया है, इन लोग का हुक्म 3 महीना के भीतर में कि SML कैसे या वेस्टसामा ग्रुप कैसे वापस ये लोग SML के नीचे ला सके और फिर Suriname के LVV minister के यानी एक werkarm के तरह उनको वापस लाया जाए। भाई जी, आप तो समझते हैं कि वेस्टसामा ग्रुप जो है वो कितनी सालों से जब वहां काम शुरू किया है, धान पेराता है, चाउर निकलता है, एक्सपोर्ट भी होता है। वहां कम से कम 200 लोग के घर में चूल्हा जलता है, 200 लोग के काम मिला होगा न, और वो कर्जा जो भी लिया होगा उसको अदा करते होंगे, aflos करते होंगे या और कर्जा भी लिया होगा न। अब regering चाहते हैं कि उसको वापस लाया जाए SML के नीचे या SML के नाम पर उन्हें वापस लाया जाए, सरकार के हवाले किया जाए। भाई जी, इतिहास गवाह है कि अभी आपको मालूम कितनी मुकदमा देश में, कितनी का उम्र घट गया है, कितनी के मृत्यु हो गई है, अभी कितने कोर्ट कचहरी में फैसला न हो पाया है। क्या आप जानते हैं कि महेश पाल सिंह बोले, अच्छा हाँ, आओ आओ भैया, ले जाओ, ले जाओ, या जलेबी ले जाओ? नहीं, यहां पर भी जबरदस्त मुकदमा चलना पड़ेगा। बगैर मुकदमा के कोर्ट कचहरी यहां पर जब तक न होगा, वेसामा ग्रुप वो bedrijf किसी के हवाले नहीं करेगा। वो कर्जा लिया है, कर्जा भरते होंगे, वहां मजदूर जो काम करते हैं ना, ये जो बिका है भाई जी, और ये शायद खरीदे होंगे, तो वो वेसामा ग्रुप है, उन्हें आप SML कब कैसे करेंगे? ये एक अच्छी, एक कठिन opdracht है भाई जी, एक कठिन opdracht है कि वेसामा ग्रुप को, उस bedrijf को वापस लाया जाए और SML के नाम पर सरकार के हवाले किया जाए। यही opdracht है भाई जी। कितना मुकदमा के बारे में मैंने कहा, आप देखत है खुद कितनी मुकदमा कौन तरीका से कैसे चल रहा है, कितनी मुकदमा में इंसान दुख है अभी तक, कितनी मुकदमा में कोई कोर्ट में नहीं जाता, कितनी मुकदमा 40 बरस से और हो गया, अभी इसमें फैसला नहीं हो पा रहा है। क्या हम लोग चाहते हैं कि यहां पर भी मुकदमा शुरू हो? क्योंकि ये मामला एक गंभीर मामला है। ये गंभीर मामला हम किस काहे के ये बात हम कर रही हैं ये बात, क्योंकि वेसामा ग्रुप वहां पर कमकर्ता लेकर के काम कर रहा है और काम कर रहा है क्योंकि शायद वो खरीदे होंगे वो bedrijf। पैसा कहाँ गए, वो बात onderzoek करना चाहिए कि किसको पैसा दिया गया है, किस किसने पैसा लिया है, कितना में बिकल है, मुफ्त में पाइस है, सोसो में पाइस है या खरीद करके ला, ये सब बात को onderzoek करना चाहिए commissie को। लेकिन commissie जा करके और तुरंत खींच करके SML के नीचे अगर ला सके तो बहादुरी के काम करेगा, लेकिन वेसामा ग्रुप में भी शायद वो आदमी होगा जो बड़े बड़े अगुवाकार लोग के जरिए वो लोग को इशारा दिया जाते होंगे, अंडरस्टैंड किया जाते होंगे, advies दिया जाते होंगे, और वो लोग के पास भी बड़े बड़े वकील होगा। तो ये opdracht है 3 महीना के भीतर में, तो देखो कि वेसामा ग्रुप को वापस ला सकते लोग SML के नाम पर और सरकार के हवाले कर सकते ये लोग। ये बात के लिए सब कोई इंतजार कर रहा है। हाँ भाई जी, एक मुबारकबाद हम देने के लिए जा रहा हूं शालिनी मंगरे के लिए।
Anton de Kom Universiteit में डिग्री हासिल की है, Bachelor of Science। इन्हें मुबारकबाद दिया है इनका माई बाप, मैया बप्पा मनोज कुमार मंगरे और शकुंतला देवी मंगरे हाथी। और आजा जो है विश्वनाथ प्रसाद मंगरे भी बधाई दिया है न। बहन है सुनीता मंगरे, शरीन सोमन मंगरे, सत्यम इसरी, एंडी सोमन, और इनका फ्रेंच जो है करण महादीन, करण महादीन शालिनी मंगरे को बधाई भी पेश किया है। और बाकी जो लोग भी गुजर गए हैं, आजा, आजी, नाना या नानी न, तो भाई जी, तो अगर वो सब जिंदा होते न, तो वो भी बहुत प्यार से शालिनी मंगरे को बधाई देता। तो शालिनी मंगरे को बधाई है, क्योंकि वो Bachelor of Science का डिग्री हासिल की है। देखो, हर एक लड़कन को भी binnenland में लैपटॉप मिलेगा। Minister van Onderwijs, minister Levens ये वादा दी है, binnenland के बच्चों को लैपटॉप मिलेगा मुफ्त में। और अब जा करके मैं देख रहा हूं भाई जी कि OW का मिनिस्टर रियाद नूर मोहम्मद, इन्हें ontwatering, देश का ontwatering के, ये openbare werken के काम है, ontwatering से जो प्रॉब्लम है, इन्हें हल करने के लिए इन्हें अब मौका मिला है regering के अलंग से goedgekeurd। सब चीज जो टूटा फटा gemaal वगैरह है, sluizen वगैरह, ये सब मरम्मत करने के लिए, टूटा रास्ता को बनाने के लिए ना, और तरह तरह के जो सामान इनको हल करना चाहिए, openbare werk के नीचे जो गिरता है, dam, सड़क, पंप, gemaal वगैरह ना, kapotte gemalen, sluizen, तो ये सब मिनिस्टर अब तैयार करेगा। मिनिस्टर के इजाजत मिला है ना। हम आगे चलते भाई जी, तो Guyanese vissers, जो लोग Surinamers के vergunning, visvergunning खरीद खरीद करके और रोजगार कर रहे थे, Guyanese vissers, ये कितनी सालों के बाद Corantijnrivier में मछलियां पकड़ने के लिए वो लोग को vergunning दिया जाएगा LVV minister Sewdien के द्वारा। Guyanese vissers कितनी सालों से मछली पकड़े हैं जाकर के, लेकिन सुरीनामर्स लोग अपना vergunning बेच बेच करके दिया वो लोग को। यानी कि हम लोग कहते हैं जो stromannen verhuren of verkopen hun vergunning aan de vissers, और ये बहुत बहुत डॉलर, डॉलर्स के साथ। लेकिन अब minister का फैसला, de Guyanese vissers kregen voor het eerst vergunningen om op Corantijnrivier te mogen vissen. तो ये बात पता चला, और जितने लोग stroman वगैरह, सुरीनामर्स वगैरह जिन लोग को vergunning मिला मछलियां पकड़ने के लिए, और वो लोग ने गयानीस को बेच बेच के दिया है, उन पर अब कंट्रोल होगा ना। तो ये सब बात LVV के अलग से ज्यादा तौर से onderzoek होगा भाई जी, समझे ना। मुझे पा-, मुझे पता चला भाई कि जो न्यू निकेरी के बाजार है, न्यू निकेरी के बाजार, बाजार के बगल में मट्टी कट कट के निकल गिरने लगा है। अल्कल, अ, afkalving लोग कहते हैं। Voorbij de visverkoopstand op de markt in Nieuw Nickerie. तो openbare werken वहां commissaris वगैरह इस पर ध्यान रखी सर, वहां पर काम जरूर होना चाहिए, वरना कट करके कट करके जमीन वहां बाजार वजार लिए दिए सब रीवा में चल जाएगा। Dus afkalving nabij de markt Nieuw Nickerie, इस पर ध्यान रखा जाता है और इस पर भी काम होगा, समझे ना भाई जी। इस पर काम जरूर होगा, वरना एक दिन कट उट करके और चला जाएगा। एक मोटर गाड़ी भाई जी Anton Drachtenweg, ये गाड़ी उलट गया कंडाल में। कंडाल में Anton Drachtenweg इतवार को, पता नहीं कि वजह क्या है, कारण क्या है, ये गाड़ी जोर से जा रहा था, ये कैसे भाई, बस ये उलट गया, चारों पहिया ऊपर में, चारों पहिया ऊपर में। काकी Anton Drachtenweg के बात हम बात कर रहे हैं, समझे ना। हम्म। तो यही बात रहा। और, अ, एक betalingen hoofdstembureau Para, <laughs> दादा रे दादा, ये अब सी एक इतिहासी बात सामने जो आया है, geschiedenis कहिए, ये नोट कर लेगा लोग। चुनाव है कब बप्पा, अभी तक वो लोग को चुनाव के पैसा जो कम करता लोग ने घर घर जा करके oproepingskaart दिया है न, और कोई काम किया होगे, वो सब के पैसा अभी तक पूरा तौर पर अदा न हो पाया है। Uit 128 alleen 34 uitbetaald.
128 zittingen alleen 34 uitbetaald. समझे ना? तो अब ये सब बड़ी नाराज है। Ze zijn teleurgesteld. Vanuit 128 zittingen alleen 34 uitbetaald. और लोग ने काम की बाप, बड़ी काम की भाई, चुनाव के समय की बात है, और काम किया लेकिन अभी तक पैसा नहीं पाया। तो ये दुख के बात है भाई जी, ऐसे न करे के चाहिए न सरकार। और कहीं कहीं पैसा भी आया तो चोरी भी हुआ Paramaribo में, यानी कि kluis में से पैसा लोग उठा ले गया है, 500, 1000, तो वो भी एक इंसान वहाँ गिरफ्तार हुआ है। अब देखो कि पैसा कहीं बचाए के रखिस है कि खाए पी करके नचनिया लोग को ये पैसा सब खत्म हो गया है ना। अब ये बात onderzoek होगा। हमेशा जो यहाँ पर नया साल लोग मनाते हैं 31 december, 1 januari को, तो चिनवा लोग भी ये नवा साल मनाते हैं, लेकिन चिनवा लोग का अपना नया साल है वो जहां तक हम सोचे फरवरी में, फरवरी, मार्च या फरवरी में इन लोगों का नया साल होता है। तो एक चिनवा का जो assembleelid है, यानी VHP'er है, Shuan Ru Wang, VHP-parlementariër, कि Chinese nieuwjaar van het jaar दूसरा तरीका से मनाए जाएगी। ये तो जानते हैं कोविड-19 की वजह से। तो अब सी जहां तक पता है कि vuurwerk रहेगा, vuurwerk के द्वारा चिनवा अपना नया साल को मनाएंगे। Vuurwerk, ज्यादा तौर पर vuurwerk रहेगा। न्यूयॉर्क के बात हम कर रहे हैं, शायद यही महीना में है या मार्च में, या हम सोचिए यही महीना में होगा। तो बात ऐसे है कि सब कोई मिल करके, जैसे भोजन होता है सबके बुला करके, तो जाने का कि कौन कौन भोजन होता है ना, चार गोरवा है, दो गोरवा है, जो ऐसे बगैर गोर वाला, ऐसे भगे जंगल, तो उस सब वाला गोश्त पक्के है, समझे ना? गोर वाला, बगैर गोर वाला सब जो है वो इन लोग का नया साल में यानी बनाए जाते हैं भोजन के तौर पर, भोजन के तौर पर ना।
तो अब सी वो नहीं रहेगा, bijeenkomsten नहीं रहेगा, अब सी vuurwerkshow रहेगा। Chinese Nieuwjaar के vuurwerkshow और खाना भोजन, वो चार गोड़वा वाला, जो बगैर गोड़ वाला, जो ऐसे लफ लफ के चले है जमीन पर, वो सबके बगैर गोड़ वाला। अब सी न पक्की, अब सी पक्की जो, अब सी जो हुई तो खाली vuurwerkshow रहेगा। तो ये बात जनता तक पहुंचाई गई है, ये Cinema Vereniging के अलंग से यानी कि खबर मिला है। भाई जी, जो Bakovenbedrijf Jarikaba, Bakovenbedrijf Jarikaba के लोग आज हड़ताल कर रहे हैं। हड़ताल कर रहे हैं, करीबन हजारों से ज्यादा लोग जो बकुआ bedrijf में काम कर रही हैं। ये लोग का डॉक्टर के कार्ता, SZF kaart verleng न भइल है दिसंबर के बाद में। इसी कारण से वो लोग आज ले यारिकाबा के kantoor में जा करके हड़ताल किए हैं bondvoorzitter के लेकर के। और यहाँ पर पता चला है कि अब यारिकाबा फाई के नहीं है। फाई जो बेल्जिया के कुछ लोग रहा, वो तो यहाँ पर कर्जा ले करके, कर्जा ले करके बेल्जिया के अगुवाकार लोग, और ये लोग पता नहीं कि रात के या दिन के या कब ये लोग ने Suriname छोड़ करके भाग गया है। का जनी बकुआ bedrijf में, बकुआ के प्लांट में निपा निपा करके, लुका लुका करके भाग गए हैं, या चल करके प्लेन में बैठ के गए हैं, या कैसे, बाकी ये लोग ने कर्जा ले करके और भाग गया, कमकर्ता को धोखा दे करके। सरकार को ये bedrijf को लेना पड़ा, LVV को, और कमकर्ता को भी लेना पड़ा। लेकिन कमकर्ता का डॉक्टर के जो वहां काम करे रात बिरात करके, बकुआ फील्ड में भाई कितनी बीमारी वहां भी है, तो उनको दवाई के जरूरत पड़ता है, दवा के और हर एक चीज के। तो इसीलिए वहां के अगुवाकार जो kantoor के लोग हैं, bedrijf के लोग, वादा दिया है कि एक दो दिन के अंदर में सबके यानी कार्ता, यानी डॉक्टर के कार्ता मिल जाएगा। इसीलिए वो लोग ने काम फिर शुरू कर दिया है। सरकार को चाहिए ये बकुआ bedrijf पर और मुड़ी मारने के लिए। ये फाई के अब नहीं है, फाई के लोग तो छोड़ छाड़ करके भाग गया। अब ये Suriname उसका eigenaar है, LVV उसका eigenaar है। तो LVV को चाहिए अब सब कुछ वहां लांटी के है, तो सबके वहां लांटी के देश में है या लांटी के सीमित देश में है, और कम से कम उन लोगों को डॉक्टर के कागज मिले के चाहिए, SZF हो या जो भी हो। इसी कारण से आज वो लोगों ने actie की और वहां पर भी bedrijf के अलंग से वादा दिया गया कि आप लोग का काम बहुत जल्द हो जाएगा। तो मैं क्या देख रहा हूं भैया, lepra tegen 2030। हमारे देश में न खाली कोविड नहीं, कोविड है, सब बीमारी कहीं कहीं अभी तक छुपा है, जैसे lepra 2030 में डॉक्टर लोग सोच रहे हैं, Wereldorganisatie सोच रहे हैं, Wereld Lepra Organisatie, ये सब बात सोच रहे हैं कि 2030 में lepra tegen 2030 volledig uitbannen। ऐसे सब कोई सोच रहे हैं भाई जी, और हम लोग भी ऐसे के सोच रहे हैं। तो भाई देखो Suriname की जनता, ये बहुत तरह की बीमारी है। जो बीमारी अब जो आया है, जैसे यहाँ पर हम लोग रोजाना ऐलान करते हैं कि कोविड 19, अब ये शायद न जाएगा, ये शायद Suriname में जगह पा गया रहने के लिए। जैसे सब बीमारी, कोई ना कोई बीमारी रुका है Suriname में, ये बीमारी, वो बीमारी, आस्थमा है तो ये है, तो एड्स है तो ये है ना, सब यहाँ रुका है। तो ये भी आ गया है, अब ये ना जाएगा, क्योंकि Suriname एक बड़ी मजा देश है बाप। दुनिया भर में घूम करके आइयो तो Suriname ही में मौजे मौज है। तो Suriname में भाई जी ये बीमारी रह जाएगा, खाली इससे आपको दूर रहना चाहिए। आप mondkap, neuskap जैसे सरकार ने कहता है उसको लगा करके चलना न। शायद न जिंदगी भर होगा इसे, शायद एक आध महीना के बाद में ये mondkap, neuskap शायद हट जाएगा, लेकिन इन दिनों में mond और neuskap आपको लगाना चाहिए ना। एक तो इसे इंसान कितने के सूरत देखना नहीं चाहते हैं ना, लेकिन इसी कारण से mond neuskap लगा लेना तो एक बहाना हो जाता है। हाँ, आखिर वो देखे न मांगे हमारा मुहुआ, तो अब हम neus और mondkap लगा ले तो इसी में हमारा ही काम भी बन जाएगा। तो ये बात रहा भाई जी। तो हम लोग को चाहिए जितना प्रोटोकॉल है सरकार के अलंग से तैयार होता है, उन प्रोटोकॉल के मुताबिक हम लोग को काम करना चाहिए ना। अब जब आप ना करेंगे, देखो कि रोज कितना न कितना, कहीं एजेंसी पर तो 54 रोज भैया टेस्ट होवत है, हैं? तो ये सब बात जनता को हम बताते रहते हैं कि रोज टेस्ट होवत है, रोज बीमारी उसमें आता बाप, है? कहाँ से ये सब आते हैं? अखबार कितनी बार जिक्र की है, वो जानना चाहते हैं कि कौन अलंग से ये सब बीमारी आता है।
ए काकी, तुम्हारा खरंज खुला पड़ा है, न जाने रात बिरात करके कैसे सब लोग आते होंगे, काई कैसे कोई पैसा लेकर के हवरा करत हो या कैसे, कुछ, कुछ न जाने है, कंट्रोल तो है ही नहीं, तो जनियो कैसे आप लोग ना। तो ऐसे ऐसे करके देखो Suriname में रोज 50 से ज्यादा टेस्ट होता है, 50 से ज्यादा यानी कि टेस्ट होता है। besmetting के बात हम कर रहे हैं, कोरोना। तो ये कहीं से तो आवत है ना, कहीं से तो आवत है। अब देखो कि लॉकडाउन में कितना लोग दाम पर अभी तक है। यहाँ टोटल लॉकडाउन भयल, कितना लोग दाम पर कि सिपाही सबके पकड़ पकड़ के ले गई से 350 दार भी भरे है। वही 350 भाई आपके एक दुई रोज के खर्चा, बुढ़वन लोग के और खर्चा कटिया, तो वो पैसा जाओ अब सिपाही को डार भरो या वरना जाओ सांतो बोमा जेल में ना। तो ये सब बात हम आपको क्यों बता रहे हैं? क्योंकि आप मनमानी काम करते हैं। सरकार के प्रोटोकॉल है, लेकिन आप सरकार के बात यकीन नहीं करते हैं ना। भाई जी, हम लोग आशा रखते हैं कि हम लोग के देश में शांति आए, हम लोग के देश में फिर से एकताई आवे और हम लोग के देश में विश्वास विश्वास लोग आगे खड़ा हो, जिस पर हम विश्वास कर सके, जिसको हम लोग देश का बागडोर हाथ में दे रहे हैं, और जो न सिर्फ अपने परिवार के लिए, न सिर्फ अपने दोस्तों के लिए, लेकिन पूरा देश, पूरा Suriname और पूरा लोग के लिए काम करे। हम उन लोगों के लिए प्रार्थना करेंगे जो वो देश के लिए, समाज के लिए, जनता के लिए, गरीबों के लिए, बुजुर्ग के लिए, लाचार लोग के लिए जो काम करेंगे, उन लोगों के लिए हम लोग भी प्रार्थना करेंगे प्रभु से। लेकिन ऐसे ना हुए भाई जी, जैसे कितनी साल तक, कितनी सालों तक लोग सिर्फ अपने पार्टी के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने लिए सिर्फ काम किए, जनता के धोखा दे करके, जनता को भरमा करके और जनता के लूट करके खुद अपने बना बना करके अभी तक राज करता है। भाई जी, Akiemboto का vergadering कल है।
आकिम बोतो ontslag लेकर के चला गया। NDP से ontslag लिया, पार्लियामेंट से ontslag लिया और कारण दिया काहे कि ये सब किया। और थोड़े दिन के अंदर में फिर चिट्ठी लिखी कि वो वापस आना चाहते हैं। कल अकीम बोतो के लिए सब लोग मिलकर के एक सभा लगा रहे हैं। सभा लगाते हैं कि आकिम बोतो के वापस आएंगे पार्लियामेंट में चिट्ठी लिखने के बाद। तो यही तो बात है कि अकीम बोतो जब वापस आ रहा है तो देखो कानून क्या कह रहा है, कानून क्या कहता है, वेट क्या कहता है ना, कि सचमुच एक बकोफ वेंकल है एक जगह, या जलेबी वेंकल है, या टेलो वेंकल है। ये बात जनता देखना चाहते हैं। भाई जी, बड़ी अफसोस की बात है कि हम लोग इस देश में जो प्रोटोकॉल बना है कोविड-19, ज्यादा से ज्यादा लोग उन्हें ठुकरा दिया और लॉकडाउन के समय वो सड़कों पर आता है, दारू पीते, शराब पीते, गाड़ी चलाता, aanrijding होता है। इससे हम लोग बड़ी अफसोस करते हैं। हम लोग को चाहिए, सिपाही को चाहिए जनता को ठीक रूप में समझाने के लिए कि अगर वो ये बात नहीं मानेंगे तो खुद बीमार हो सकता है, अपने पूरा परिवार को बीमार कर देगा।
Nederland, Suriname और बेल्गिया से लड़के अंगूलाल सोख के साथ ये सूचना देते हैं। सुकिया निवारी के 29 तारीख 89, 89 साल के उम्र में सुभाष चंद्र अंगूलाल, अमर चंद्र अंगूलाल, चंद्रदेव अंगूलाल, सुसी अंगूलाल, शर्ली अंगूलाल और कमल अंगूलाल के माँ, दो दामाद और पांच पतोह के सास, 15 लड़कों के नानी और आजी, दामाद और पतोह के अजिया सास, नौ लड़कों के परआजी, स्वर्गीय वेलम देवनारायण अंगूलाल के पत्नी, स्वर्गीय सुदेश चंद्र अंगूलाल, स्वर्गीय विजय अंगूलाल, स्वर्गीय कैलाश चंद्र अंगुलाल, स्वर्गीय मैरको अंगुलाल, स्वर्गीय गीता अंगुलाल के माँ। नीदरलैंड वासनार के रहने वाली विधवा मगदालेना सुकमा अंगुलाल शामरू की मृत्यु हुई है। Suriname में पहले एस्टाब्रिल स्त्रात नंबर सत्ताईस ज़ॉर्ग Suriname के रहने वाली थी। अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख नीदरलैंड में दाह क्रिया की जाएगी। पिक्सेस्त्रात नंबर उन्नीस से श्रीमान हेंड्रिक मैटो तारुनो सोख के साथ ये सूचना देते हैं। मंगर यानी के छब्बीस तारीख बयासी त्वेंतख्तख साल के उम्र में श्रीमान हेंड्रिक मैटो तारुनो के सास श्रीमती एरमा मैर्तो तारुनो रामधानी के माँ, राशिदा मैर्तो तारुनो, अंशला बुलरैक मैर्तो तारुनो, ग्योफानी मैर्तो तारुनो के नानी, टिम बुलरैक, विश्वमोहनी मैर्तो तारुनो तोमास के ननिया सास, दारी मैर्तो तारुनो, अमेलिया बुलरैक, जोरेसा मैर्तो तारुनो के परनानी, स्वर्गीय आल्विन बलराम रामधानी के पत्नी। नीदरलैंड के रहने वाली विधवा राजकली रामधानी गोवर्धन की मृत्यु हुई है। अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख Suriname में लाई जाएगी। आने वाले बीस फरवरी के चार तारीख अंतिम दर्शन का मौका रहेगा। सुबह में आठ से साढ़े नौ बजे तक अब्दुल जामील स्त्रात नंबर ग्यारह पर, सुबह दस बजे वहनाजी पर बसलोत क्रिंग में दाह क्रिया की जाएगी। बैठक बुध फरवरी के तीन तारीख तक की जाएगी। अब्दुल जामील स्त्रात नंबर ग्यारह पर शाम में पाँच से छः बजे तक सभी कोविड नाइन्टीन मात्रेगल के साथ। अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख Suriname में लाई जाएगी। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। क्वाटावेख नंबर छः सौ पचासी से विधवा शांता शीतल जगमोहन सिंह शोक के साथ ये सूचना देती है। एतवार यानी के इकतीस तारीख चौरासी फिर साल के उम्र में विधवा शांता शीतल जगमोहन सिंह के बरको माइकल सुदेश और शकीता के दादा, ग्लैन रेखा और संतोषा के ददवा ससुर, शयंत और खुशी के आजा, जया जीता और आर्शिता के नाना, स्वर्गीय जसवंत प्रकाश शीतल के भाई, वयम्बो वेख नंबर इक्यावन के रहने वाले श्रीमान बजराज शीतल की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज़्यादा बच्चू के नाम से जानते थे।
अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख सुबह नौ बजे घर पर रखा जाएगा। बारह बजे वयाम्बो वेख नंबर इक्यावन से अर्थी उठाई जाएगी। दो बजे वेखनाजी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह नौ बजे घर पर रखा जाएगा। क्वाता वेख नंबर पाँच सौ इकतीस से श्रीमान ग्लैन सालिक सोख के साथ ये सूचना देते हैं। एतवार यानी के इकतीस तारीख चौरासी फिर साल के उम्र में श्रीमान ग्लैन सालिक के ददवा ससुर श्रीमती शकीता सालिक सीतल के दादा संजया, संजीता और आर्शिता के नाना। वयाम्बो वेख नंबर इक्यावन के रहने वाले श्रीमान बचराज सीतल की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज़्यादा बच्चों के नाम से जानते थे। अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख सुबह नौ बजे घर पर रखा जाएगा। बारह बजे वयाम्बो वेख नंबर इक्यावन से अर्थी उठाई जाएगी। दो बजे वेखनाजी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह नौ बजे घर पर रखा जाएगा। सर विंस्टन चर्चिल वेख नंबर एक सौ छः से श्रीमान मोन नारायण सौख के साथ ये सूचना देते हैं। शनिचर यानी के तीस तारीख छप्पन ज़ेसेनफ़ाइफ्तिग साल के उम्र में श्रीमान मोन नारायण के पत्नी वीनाश्री और वंशिका के माँ। सर विंस्टन चर्चिल वेख नंबर एक सौ छः के रहने वाली श्रीमती मीना कुमारी नारायण जोरावन की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज़्यादा मीना के नाम से जानते थे। अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख सुबह दस बजे घर पर रखा जाएगा। बारह बजे सर विंस्टन चर्चिल वेख नंबर एक सौ छः से अर्थी उठाई जाएगी। दो बजे वेखनाजी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह दस बजे घर पर रखा जाएगा। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। क्वाता वेख नंबर छः सौ पचासी से विधवा शांता सीतल जगमोहन सिंह शोक के साथ ये सूचना देती है। एतवार यानी के इकतीस तारीख चौरासी फिर साल के उम्र में विधवा शांता सीतल जगमोहन सिंह के बरको माइकल, शकीता और शैलेश के दादा ग्लैन सालिक, रेखा और संतोषा के ददवा ससुर शायन और खुशी के आजा संजया, संजीता और आर्शिता के नाना स्वर्गीय जास सीतल के भाई। वयाम्बो वेख नंबर इक्यावन के रहने वाले श्रीमान बजराज सीतल की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज़्यादा बच्चों के नाम से जानते थे। अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख सुबह नौ बजे घर पर रखा जाएगा।
बारह बजे वयाम्बो वह नंबर इक्यावन से अर्थी उठाई जाएगी। दो बजे वहनाजी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह नौ बजे घर पर रखा जाएगा। Suriname और Nederlandse से आठ लड़के रोसिक शोक के साथ ये सूचना देते हैं। सोमवार फरवरी के पहली तारीख नवासी 89 साल के उम्र में आठ लड़के रोसिक के माँ, दामाद और पतोह के सास, 26 लड़कों के आजी और नानी, 16 लड़कों के परआजी और परनानी। प्रिंसेस स्ट्राट नंबर 273 के रहने वाली श्रीमती योसफीना सुखरानी रोसिक की मृत्यु हुई है। अर्थी के बारे में आरबीएन के आइंदा प्रोग्राम में खबर दी जाएगी। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। Gongrijpstraat nummer 227 से विधवा इंदिरा शीतल भुलाई शोक के साथ ये सूचना देती है। एतवार जानवरी के 31 तारीख 84 84 साल के उम्र में विधवा इंदिरा शीतल भुलाई के बरकू, वेली, रवि और वर्षा के दादा, सुरेश, छोटू और फानेसा के ददवा ससुर, छह लड़कों के आजा, एक लड़का के नाना, स्वर्गीय मन्नी शीतल के भाई। वयाम्बो वह नंबर 51 के रहने वाले श्रीमान बजराज शीतल की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज़्यादा बच्चू के नाम से जानते थे। अर्थी बुध फरवरी के 3 तारीख कल सुबह 9 बजे घर पर रखा जाएगा। 12 बजे वयाम्बो वह नंबर 51 से अर्थी उठाई जाएगी। 2 बजे वहनाजी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह 9 बजे घर पर रखा जाएगा। Suriname और Nederland से लड़के रामधानी शोक के साथ ये सूचना देते हैं। मंगल जानवरी के 26 तारीख 82 82 साल के उम्र में रोसा रामधानी, माला रामधानी, रीता रामधानी, एरमा रामधानी, रमेश रामधानी, रामनरेश रॉय रामधानी और रोनाल्ड रामधानी, इन सभी के माँ, दामाद और पतोह के सास, लड़कों के नानी, ननिया सास और परनानी, स्वर्गीय आल्विन बलराम रामधानी के पत्नी, नीदरलैंड के रहने वाली विधवा राजकली रामधानी गोवर्धन की मृत्यु हुई है।
अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख Suriname में लाई जाएगी। आने वाले बीस फरवरी के चार तारीख अंतिम दर्शन का मौका रहेगा। सुबह में आठ से साढ़े नौ बजे तक अब्दुल जामिल स्त्रात नंबर ग्यारह पर, सुबह दस बजे वहनाजई पर बसलोतक्रिंग में दाह क्रिया की जाएगी। बैठक बुध फरवरी के तीन तारीख तक की जाएगी। अब्दुल जामिल स्त्रात नंबर ग्यारह पर शाम में पाँच से छः बजे तक सभी कोविड nineteen maatregelen के साथ। अर्थी बुध फरवरी के तीन तारीख Suriname में लाई जाएगी। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। बुधिया स्त्रात नंबर पंद्रह से श्रीमान चंद्रदेव अंगुलाल सौख के साथ ये सूचना देते हैं। सुकिया निवारी के उनतीस तारीख नवासी negenentachtig साल के उम्र में श्रीमान चंद्रदेव अंगुलाल के माँ श्रीमती विद्या अंगुलाल श्री के सास विशांति सुराया और प्रशांत के आजी नीदरलैंड वासनार के रहने वाली विधवा मगदालेना सुकमा अंगुलाल शामरू की मृत्यु हुई है। अपने जिंदगी में पहले एस्टाब्रिल स्त्रात नंबर सत्ताईस जॉर्गनहोप Suriname के रहने वाली थी। अर्थी कल बुध फरवरी के तीन तारीख नीदरलैंड में दाह क्रिया की जाएगी। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। वयम्बो नंबर इक्यावन से श्रीमती शीलावती शीतल रामधन शोक के साथ ये सूचना देती है। एतवार यानी के इकतीस तारीख चौरासी फिरंतख्त साल के उम्र में श्रीमती शीलावती शीतल रामधन के पति सुनील दत्त सीताल, अरुण दत्त सीताल, प्राण दत्त सीताल, अनिल दत्त सीताल, नारायण दत्त सीताल और सुरेंद्र दत्त सीताल के पिता, चार पतों के ससुर, ग्यारह लड़कों के आजा, एक होने वाले दामाद के अजवा ससुर, तीन लड़कों के पर आजा। वयाम्बो वेख नंबर इक्यावन के रहने वाले श्रीमान बजराज सीतल की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज्यादा बच्चू के नाम से जानते थे। अर्थी बुध फरवरी के तीन तारीख कल सुबह नौ बजे घर पर रखा जाएगा। बारह बजे वयाम्बो वेख नंबर इक्यावन से अर्थी उठाई जाएगी। दो बजे वहनाजी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह नौ बजे घर पर रखा जाएगा। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है।
रामसुतवेग 24 दुखी प्रोजेक्ट से सोनी सुक्खू और बाकी लड़के शोक के साथ सूचना दे रहे हैं कि मंगर जनवरी के 26 तारीख को 67 साल के उम्र में सोनी सुक्खू, स्टैनली ज़ांदग्रोंड, फैसल बारन और विजय भत्तू की माँ, लड़कों के आजी, अजिया सास और पराजी, श्रीमान एती स्टूखर के पत्नी, कस्बा होलो मिसालासी स्त्रात 59 के रहने वाली श्रीमती बेया स्टूखर सुक्खू की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग बेया के नाम से ज़्यादा जानते थे। Gepensioneerde verpleegster थी 's Lands Hospitaal की। 20 फरवरी की 4 तारीख अर्थी देखने का मौका दिन में 2 से शाम में 3:30 बजे तक फांदर बॉस के औला में ज़ोनब्लूमस्त्रात में शाम 3:30 बजे फांदर बॉस के औला से उठाई जाएगी। 4 बजे पंडित जगदेव पराग मिश्र क्रेमाटोरियम डॉक्टर सोफी रेटमोस्त्रात में besloten kring में दाह क्रिया की जाएगी। तमाम परिवार, जान पहचान वालों हर एक को खबर दी जाती है।
I si a meke moiti ya, kan tyai paati fu yu anga i lobiwan. Yu abi fu suku a libi a faawe, pe i no man meke no wan ten ye. Da wi abi fu e begi den lobiwan fu den holi pasensi gi wi. Wo, na wo yo no. Na libi wi e suku, o mama. Fu dati meke wi e taki anga den. Fu den kan holi pasensi gi u namo. Mi e kon, mi e kon, mi e kon. Holi tranga, mi e kon.
Mooi.
Mi e kon, mi e kon, mi e kon. Holi tranga, mi e kon. Mi e kon, mi e kon, mi e kon. Holi tranga, mi e kon.
Welkom in de studio.
Yes.
Heel mooi gezongen. Is, dat, is, dat is uw nieuwste clip?
Dat is, ja, mijn nieuwste song en ook, wordt ook mijn nieuwste clip.
Ja, nice, nice. Um, voordat we naar uw clip gaan, wie is uh, de artiestennaam van u was weer?
Jonel.
Jonel. Wie is Jonel?
Ja, Jonel. Jonel is uh, Muzikant, ja, ja, uit Suriname.
Mhm.
Geboren in uh, Paramaribo. En uh, hoe zou ik het zeggen? Eigenlijk zou je moeten vragen, dan kan ik je
<laughs> Oké, dus u bent muzikant en zanger.
<laughs> presenteren. Ik ben muzikant, ja.
En zanger, oké.
Ja.
Ehm, heeft u dit vanaf, vanaf kleins af? Dat u wilde zingen altijd? Of zegt u van, dit is plotseling begonnen?
Uh, ja, vanaf het begin, uh, ja, jongere jaren.
Mhm.
Uh, in de klas, ik wist het niet. Wanneer ik had gezongen, dan zei juffrouw van, zing nog een keer.
Oh, oké.
Maar dan dacht ik van, hé, <laughs> waarom? Oké, dan zong ik weer. Dan zei juffrouw, zie je, kijk hier toch.
Mhm.
Dus, ik, dus het was,
Ze hebben het plotseling ontdekt.
ja, daar, daar, daar begon het al met muziek, dat uh, people start to recognize me. Said, oh, is ook en muziek, ja.
Ja. Kan zingen, kan zingen, oké.
Dus, maar ik had het niet door, want voor jou is het like, you're doing what you, is normaal voor jou.
Mhm. Is dat normaal?
Je, je, je zingt, dus.
Maar is er in de familie, zijn, hebben jullie ook meer zangers of muzikanten?
Ja, wel, mijn vader is, uh, was al overleden, Paulus Dameni.
Oké.
En uh, Johan Misiedjan is mijn moeders broertje, Karansa is mijn moeders broertje, Cyril is mijn vaders broertje.
Oh, dus echt eh, bekende namen, allemaal in één familie.
Ja, één familie.
Ja, gezellig, gezellig.
Ja.
Oké, dus u had al gauw door van zangen, zang, eh, sorry, zingen is iets waarvan ik hou.
Oké, maar ik, uh, dit is mijn, like, nou, ik heb meer, laat me zeggen, ik heb, ik heb mijn eigen band. Dan deed ik meer centraal begeleiding.
Mhm.
Ik ging niet zingen.
Oké.
Ja, dus uh, Mega Vibes Band.
Hoe heet, hoe heet eh, uw band? Mega Vibes, oké.
Ja, en uh, ik, ik ging in bandjes, maar ik wist ook bas te spelen. En elke keer wanneer ik ging, misschien uh, verzuimde de bassist, of misschien ging het niet goed.
Mm.
Nou, hey Nel, speel dat ding even.
Oh, dat viel u in.
Jij kan het, ja, daar viel ik in.
Ja.
En, dus, en daar is dat zo gebleven dat ik men, men wilde me achter, altijd achter de bas hebben van, no, you play bako.
Ja.
Oké, okay, daar speel ik bas, daar ging ik background. Dus op den duur is dat ding, zo, wat, piep, wat mensen van jou verwachten en willen, is bas spelen.
Doorgebleven. Mhm.
Dus daar heb je niet eens door dat je, want het muziek, oké, wakato, dus je, je speelt.
Ja. Ja.
Dus dan uh, heb ik het grootste deel tot nu toe van mijn leven als bassist heb ik uh, mogen doorbrengen.
Mhm. Mhm.
En uh, in deze coronatijd nu, waar de wereld op handrem is gegaan, uh, het maatschappelijke horeca, alles, dan uh, ik schreef altijd muziek. Elke dag schrijf ik of maak ik beats of zo, ik arrangeer en zo.
Oké.
Elke dag maak ik, kan ik iets inzingen. Dus uh, toen heb ik de tijd gekregen om uh, nu werkelijk te af te gaan maken en te schrijven ja, van een nummer.
Van een nummer. Ja, oké. Is het uw eerste nummer
En uh, Nee, ik heb eerder al gezongen.
Mhm.
Ja, in andere bandjes, maar ook op de radio, maar ik ben nooit naar de voorgrond gekomen. Dus maar dit keer zeg van oké, we gaan nu echt, echt officieel iets doen.
Oh, oké. Proberen, ja, ja. En wat, uh, dat, dat nummertje van u, wat betekent het? Wat houdt het in?
Ja, dus het uh, Mekong is eigenlijk van uh, like long, long distance uh, relation, uh, waar, waar je misschien op verre afstand werkt.
Uh-huh. Oké.
En uh, ik stel je voor, like Cambio, de Goudvelden. En dan bel je geliefde van, hé, hey, hoe, hoe gaat het? Wanneer kom je? Dan zeg je dat je me kom, me kom, me kom.
Ja, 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 klopt. Ja, is natuurlijk een heel bekend gezegde in Suriname, Mi kon, dus iedereen kent het wel.
Ja, me Ja.
Oké, en um, is de clip al uit of bent u nog bezig?
Ik ben bezig daarmee. Ik ben bezig daarmee.
Oké, oké.
Ik heb al, uh, ik heb, uh, nog een, nog een shot dat we moeten nemen.
Mhm. Ja, oké, wanneer is het rond?
Zo, ik plan deze week, uh, ja, uh, ja, dus het is, het is, het is, het is filmen en editen.
Nog af te ronden, hè? Mhm.
Maar voor, voor, oh nee, nee, nee.
Ja. Doet u dat zelf? Oké, met wie werkt u?
Maar uh, met S-Doc.
S-Doc, oké. Oké.
Voor deze.
Oké, en wat zijn uw toekomstplannen?
Nou, verder gaan met muziek. Verder gaan, verder.
Mhm. Is dat u, doet u dat alleen of doet u ook nog iets anders?
Ik ben zo'n beetje een klein ondernemer. Ik doe, uh, ik heb, uh, ja, ICT, telefoonreparatie.
Mhm. Oké.
Daarnaast heb ik ook mijn eigen studio.
Ja.
Dus uh, ik doe van alles ook, alles een beetje.
Ja, Surinamers, daar zijn we al bekend mee.
Ja.
Alles bezig zijn.
Ja.
<laughs> Oké, ik zou willen zeggen heel veel succes met de voorbereidingen en hoop ik gauw weer te zien uh, de volgende keer met een ander nummer.
Zeker. Binnenkort. Ik heb heel wat op een rijtje gemaakt, dus ik kom sowieso terug.
Ja. Oké, succes nogmaals.
Merci.
Oh, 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 yeah, yeah. Jonah representing all those lovers far away. Isha meke moitia, kachai pati fuyang I love you. ah. Yabi fusu kwali bia far away. Pino ma meke no one thing, yeah. Tawa bi fe begi de love you. ah. De holy pasensi giwi. We na mo you know. Alibiwe sukuso mama. Fudati meke wetakyanga de. Fudeka holy pasensi giunamo. Pete de ye ko meke pisino. Wo bai so wani, yo bai sai love you know. Yeah, yeah, yeah. Weta me me oh.
Only pasensi me. Ya be tan hustle fu moto in ya struggle. In ya Libya we face some trouble. Ya be beg mighty eye and never stop try. Aswiti ta dil jet, adil wasi. Wapoy meke pinato mi basi. So wapoy libya tanga naki. Wabi fe sukwena mo ala fasi. Yeah me, yeah me, no, no. Aso remember the summer fui. I we see we jafare. Eta membe. I love you dete. Adeletia. The holy passes Blessing de boy di jambalanda. Esukwa ero. Woi. Blessing de foya sima. Anga dengar impero. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ishifa we super money ambala. Ume membe ume control. So make we takyanga de. Fu de holy pasensi unamo. Prince mi bala. Otakyanga de. Fu de yevi.
Ela be we go. Boy, one day you sadonamo. Give me love, give me oh, wana fulanga megwe yeah. Tabitaki one day me die come back you namo. I love you, me biggie, a biggie moy kase. They ang aneti mi be wani fuja ise. Mana wo kota pumide. Tabitaki meko. Lofa meko. Bala jonel takyanga de.
When I saw a day. Pasensi na wambita bo. My vrouw too sweet for ya. Ishi na moiti we meke. You love be fool, I'm chete. Only time you know.
Het aantal personen dat maandag COVID-19 positief is getest bedraagt 11, aldus de COVID-website van de gezondheidsautoriteiten maandagavond rond kwart over acht. Er zijn slechts 63 tests uitgevoerd maandag. Er zijn helaas twee patiënten ten gevolge van het virus overleden, waardoor het aantal doden nu 156 bedraagt. Het aantal zogenoemde actieve gevallen wordt tijdelijk niet vermeld. 63 patiënten zijn maandag genezen verklaard. Het aantal personen niet positief getest, dat al zeker twee weken onveranderd op 839 stond, wordt tijdelijk niet aangegeven op de COVID-website. Op de intensive care units bedraagt het aantal patiënten 19 en 84 personen worden buiten ICU's verpleegd in de ziekenhuizen. Dat waren er zaterdag 93. 191 positief geteste personen bevinden zich in isolatie. Het totaal aantal positieve besmettingen sinds de aanvang van de COVID-pandemie bedraagt 8449. In het kader van het toenemend aantal besmettingen van het COVID-19-virus in het district Saramacca is maandag een crisismanagementteam geïnstalleerd, bestaande uit vertegenwoordigers van de bestuursdienst, de regionale gezondheidsdienst, het ministerie van Juspol en het Nationaal Leger. Het doel van het team is de stijgende trend van het aantal COVID-19-besmettingen in het district gezamenlijk aan te pakken en te minimaliseren. In de ressorten Jarikaba en Groningen nemen de besmettingen toe en dat is zeer verontrustend. Het crisismanagementteam wordt geleid door districtscommissaris Sherin Bansi Durga. Suriname is geselecteerd voor het AstraZeneca-vaccin via COVAX. Dat zegt minister Amar Ramadhin van Volksgezondheid in gesprek met Dagblad Suriname. Op dit moment zouden wij in aanmerking kunnen komen voor een kleine groep, 0,25% van de populatie, aan Pfizer. Intussen is zaterdag bekend geworden dat maar 18 landen in aanmerking zijn gekomen van de 72 en Suriname zit daar helaas niet bij. Maar we zijn wel gekozen en geselecteerd voor het AstraZeneca-vaccin voor een aantal van 79.200 doses, waarvan 30% in het eerste kwartaal van 2021 zal arriveren en de rest, 70% in het tweede kwartaal, zegt de minister. Onderwijsminister Marie Levens krijgt de wind van voren als gevolg van ondoordachte uitspraken over het onderwijs. Maandag hield de minister een online persconferentie wat niet voor geruststelling heeft gezorgd. De minister die onderwijsachterstand liever in de mond neemt en in plaats daarvan de focus legt op het leren, gaf het volgende te kennen op de persconferentie.
We moeten ervoor zorgen dat de leerlingen kunnen leren. Dit hoeft niet per se met een les in de klas of met een repetitie op school. Het ministerie werkt aan een leerprogramma om het doorstromen van kinderen mogelijk te maken. Volgens de minister gaan leraren en de afdeling curriculumontwikkeling en communicatie met behulp van radio- en tv-programma's leeropdrachten formuleren die thuis gemaakt kunnen worden. Daarbij wordt gebruik gemaakt van storytelling, simulatiespelen en natuur, historie en cultuurfilmpjes. Voedseltechnoloog Ricky Stutgard heeft zich de afgelopen maanden ook ontpopt als iemand met een ongezouten mening over alles wat direct of indirect te maken heeft met het COVID-19-virus en de door de regering Santokhi Brunswijk getroffen maatregelen om dat virus min of meer in bedwang te kunnen houden. Wetende dat het virus niet zal verdwijnen en iedereen ermee moet leren leven. Het doel van alle COVID-maatregelen is niet om het virus te bestrijden, maar om het virus te vertragen. En dat houdt eigenlijk in dat in plaats van dat 100 mensen in de maand tijd geïnfecteerd zijn en als zodanig op een intensive care terecht moeten komen, dat er een betere verspreiding is dan bijvoorbeeld twee of drie maanden dezelfde aantallen, 100 mensen, maar dat het ziekenhuis de gezondheidszorg kan dragen. De maatregelen worden dus genomen om overbelasting van de gezondheidszorg te voorkomen. En men hoopt dat bijtijds een vaccin ontwikkeld is dat dan het virus kan bestrijden. Dat is in eerste instantie de bedoeling van al deze maatregelen, zegt Stuttgart aan Dagblad Suriname. De Nederlandse Hoge Raad bericht dinsdag in een uitgebreid persbericht dat het strafvorderlijk beslag op een geldtransport van 19,5 miljoen euro vanuit Suriname terecht is opgeheven wegens staatsimmuniteit. Dat is de conclusie van advocaat-generaal Taru Spronken in een zaak waarin de rechtbank Noord-Holland heeft geoordeeld over een klaagschrift dat was ingediend door de Centrale Bank van Suriname. De rechtbank verklaarde het klaagschrift gegrond en gelastte de teruggave van een geldzending uit Suriname op 17 april 2018 op Schiphol in beslag was genomen en als eindbestemming Hongkong had. Volgens de rechtbank was het beslag in strijd met het internationaal publiek recht gelegd. Ex-NDP-parlementariër Rashid Doekhie, nu lid van het stichtingsbestuur van de Stichting Machinale Landbouw, adviseert ex-president-commissaris Johnny Mahespassing om alvast een paar goede advocaten in de arm te nemen. Ik begrijp wel dat hij nu nattigheid voelt. Want wanneer mensen de voorgevel van Santo Boma beginnen te ruiken en te zien, dan gedragen ze zich net als een os die voor het abattoir staat. Mahespassing heeft na de benoeming van het stichtingsbestuur via een nieuwsite laten weten dat hij onterecht gecriminaliseerd wordt rondom het heel gebeuren bij de SML de afgelopen jaren onder de NDP-regering. Het verbaast Doekhie dat Mahespassing pas na zoveel jaren met een verklaring in de media komt.
Het dierenasiel heeft in het weekend bezoek gehad van dieven. Op hun Facebookpagina maakt de organisatie melding van de ontvreemding van een durotank. Linda Achak vertelt namens het asiel aan Dagblad Suriname dat het om een 450 gallon watertank gaat. De tank werd gebruikt om regenwater op te vangen waarmee de hokken worden schoongemaakt. De organisatie heeft de politie ingeschakeld. Achak betreurt ook het feit dat het om middelen gaat die afkomstig zijn van donateurs. Ondertussen heeft het asiel de andere durotanks beschilderd. Daarmee zijn ze nu identificeerbaar, zegt Achak. Stichting De Stem, die zich bezighoudt met de rehabilitatie van alcohol- en drugsverslaving, is vanwege de alarmerende toename van gokverslaving ertoe overgegaan om ook behandeling, begeleiding en bestrijding van dit fenomeen in haar dienstenpakket op te nemen. De situatie is verontrustend. Wij krijgen op onze zorgkantoren regelmatig hulpzoekenden die lijden onder en van gokverslaving. De hulp wordt vooral gezocht door familieleden van de gokverslaafden die mede slachtoffer zijn. Gokverslaving tast de speler, de familie, de sociale omgeving, de werkkring en het land aan. De vele casino's, gokhuizen, gokstands in winkels en bedrijven in alle districten, resorten en wijken en online gokken scheppen een wrang en verderfelijk klimaat, zegt voorzitter Carlo Lansdorf van Stichting De Stem.